साथियों, जब योजनाओं में गति होती है तभी देश में प्रगति आती है। कुछ तो परिवर्तन आया होगा जिसकी वजह से सरकार की तमाम योजनाओं की स्पीड बढ़ गई है। साधन वही है, संसाधन वही है, अफसर वही है, दफ्तर वही है, फाइलें वही हैं, लेकिन सिस्टम में रफ्तार कैसे आई? कुछ तो किया होगा। ऐसा इसलिए हुआ है क्योंकि सरकार ब्यूरोक्रेसी में भी एक नई कार्य संस्कृति, एक नया वर्क कल्चर डेवलप कर रही है और उसे ज्यादा रिस्पॉन्सिव बना रही है। आज इसी का नतीजा है कि जहां पिछली सरकार में डेली 11 किलोमीटर नेशनल हाईवे बनते थे, अब एक दिन में 22 किलोमीटर से ज्यादा नेशनल हाईवे का निर्माण होता है। पिछली सरकार के आखिरी 3 सालों में गांवों में 80,000 किलोमीटर सड़क बनती थी। हमारी सरकार के 3 साल में 1,20,000 किलोमीटर सड़क बन चुकी है। पिछली सरकार के आखिरी 3 वर्षों में लगभग 1100 किलोमीटर नई रेल लाइन का निर्माण हुआ था। इस सरकार के 3 वर्षों में 2100 किलोमीटर से ज्यादा तक हम पहुंच चुके हैं। पिछली सरकार के आखिरी 3 सालों में 2500 किलोमीटर रेल लाइन का बिजलीकरण हुआ था। इस सरकार के 3 साल में 4300 किलोमीटर से ज्यादा रेल लाइन का बिजलीकरण हो चुका है। पिछली सरकार के आखिरी 3 वर्षों में लगभग एक लाख उनचास हजार, one lakh forty nine thousand crore का कैपिटल एक्सपेंडिचर किया गया था। इस सरकार ने 3 वर्षों में लगभग two lakh sixty four thousand crore रुपए का कैपिटल एक्सपेंडिचर किया है। पिछली सरकार के आखिरी के 3 वर्षों में कुल 12,000 मेगावाट की रिन्यूएबल एनर्जी की नई क्षमता जोड़ी गई थी। इस सरकार के 3 साल में 22,000 मेगावाट से ज्यादा रिन्यूएबल एनर्जी की नई क्षमता को ग्रिड पावर से जोड़ा गया है। पिछली सरकार की तुलना में शिपिंग इंडस्ट्री के विकास की बात करें तो पहले जहां कार्गो हैंडलिंग नेगेटिव थी, वहीं इस सरकार के 3 साल में 11% से ज्यादा भी उसकी वृद्धि हुई है। साथियों, अगर बिल्कुल जमीनी स्तर पर जाकर के चीजों को ठीक नहीं किया गया होता, लास्ट माइल डिलीवरी पर फोकस नहीं किया गया होता, सिस्टम में जान न भरी होती, ट्रांसपेरेंसी न लाए होते, फैसले की जिम्मेवारियां न ली होती, तो क्या ये संभव होता? क्या ये देश इतनी तेजी से आगे बढ़ता? क्या ये सरकार इसी के कारण फैसले ले पाई है। बड़े और स्थायी परिवर्तन अचानक नहीं आते हैं, ऐसे ही नहीं आते हैं। उसके लिए पूरे सिस्टम में बदलाव करना पड़ता है। जब ये बदलाव होते हैं तभी देश सिर्फ तीन साल के भीतर भीतर ईज ऑफ डूइंग बिजनेस की रैंकिंग में 142 से 100 पर पहुंच जाता है।